नमस्कार, आज हम आपको बताएंगे कि high voltage आने पर भी आपका TV कैसे काम करे, TV फेल ना हो और आप TV देखते भी रहें, बंद भी ना करना पड़े। ये प्रश्न हमसे बहुत से लोगों ने पूछा है। यह मेरे TV की रेटिंग प्लेट है, यह TV के पीछे लगी है। देखिए यहाँ लिखा है 110 से 240 वोल्ट, मतलब यह TV 110 से 240 वोल्ट की रेंज की एसी सप्लाई में काम करेगा। अगर 240 से ज़्यादा वोल्ट आता है तो TV फेल भी हो सकता है, मगर अधिकतर घरों में 240 से ज़्यादा आ जाता है, कभी-कभी तो 280 290 वोल्ट तक आ जाता है। जो तरीका हम आपको बताएंगे वो तब काम करेगा जब आपका TV 110 से 240 या 200 तक की फुल रेंज पे काम करे। आजकल करीब करीब सभी TV इस फुल रेंज पर काम करते हैं। देखिए अभी हमने आपको दिखाया कि जो मेरा TV है वो 110 से 240 वोल्ट की रेंज पे काम कर रहा है और ये इनकमर सप्लाई है, लाइन और न्यूट्रल, वो 230 वोल्ट आनी चाहिए, मगर उसमें over-voltage आ रहा है 290 तक और कभी-कभी तो अंडर voltage भी आ जाता है। तो इस फुल रेंज में TV काम करे, इस रेंज वाला 240 वोल्ट वाला, तो उसके लिए क्या करना पड़ेगा मैं बताता हूँ। हम क्या करते हैं कि इसके इनकमर और TV के बीच में एक transformer लगा देते हैं, auto transformer. देखिए लग गया। तो ये सप्लाई पहले transformer के प्राइमरी में जाएगी और सेकेंडरी से voltage TV को जाएगा। मगर इस रेंज में ये कैसे काम करेगा फुल, तो ये कैसे काम करेगा और कहाँ मिलेगा ये transformer, मैं दोनों बातें आपको बताता हूँ। अब मैं आपको voltage रेंज का calculation बताता हूँ। देखिए transformer है, इसकी आउटपुट 80% पे टैपिंग है, 80% वाली टैपिंग को हमने लिया है। इसका मतलब ये हुआ जो भी voltage यहाँ आएगा उसका 80% यहाँ आएगा।
तो मान लीजिए यहाँ पे voltage 290 वोल्ट है तो यहाँ पे कितना voltage आएगा? 290 गुणा पॉइंट एट बराबर हो गया 230 वोल्ट। इसको लगभग हमने 230 लिख दिया है। तो जब यहाँ 290 आएगा तो यहाँ पर आपको 230 वोल्ट मिलेगा। अब मान लीजिए यहाँ पे voltage कम हो जाता है, 150 वोल्ट आ जाता है, तो आउटपुट कितना आएगा? 150 वोल्ट गुणा पॉइंट एट, इसका 80 परसेंट आएगा। ये आ गया 120 वोल्ट। तो जो इनपुट रेंज है 150 से 290 तक, अगर वेरी हो रहा है voltage तो 150 होने पर 120 वोल्ट आ जाएगा और 290 होने पर यहाँ पर आउटपुट में 230 वोल्ट आ जाएगा। मतलब 150 और 290 की voltage रेंज हो यहाँ इनपुट में, तो आउटपुट में आपको 120 से 230 वोल्ट की रेंज मिलेगी। ठीक है, ये TV की voltage रेंज के अंदर है। अब आपको पता चल गया ना कि ये transformer कैसे काम कर रहा है। इनकमर अगर 150 से 290 वोल्ट वेरी होता है तो आउटपुट में 120 से 230 वोल्ट की रेंज आएगी। ये जो रेंज है 110 और 240 के अंदर है। देखिए ये voltage रेंज इस फुल से ना तो ज़्यादा है 240 से, ना 110 से कम है। तो फुल रेंज में ये आपका TV काम करेगा। अब हम आपको बताते हैं कहाँ मिलेगा। अब पहला तरीका तो ये है कि इस transformer को आप स्पेशली ऑर्डर करते हैं। जो आपकी TV की रेटिंग है उससे डबल रेटिंग का लें। जैसे TV की रेटिंग मान लीजिए 60 वी है या 60 वाट है, जैसा कि मेरे TV की है 60 वाट, तो आप 120 वी वाला transformer ऑर्डर करें। तो auto transformer 290 by 230 volt 120 V A, ये हमारे TV के लिए transformer की रेटिंग हो गई। अब मैं आपको दूसरा तरीका बताता हूँ। यह एक मैनुअल voltage स्टेबलाइजर है। इसमें देखिए यह auto transformer है और ये इनपुट है 230 वोल्ट और यहाँ पे बहुत सारी टैपिंग है। ये आपको आसानी से मार्केट में मिल जाएगा। ये स्टेप टैपिंग वाला auto transformer है। इस स्टेबलाइजर को ऐसे ही यूज़ नहीं करना है। इस स्टेबलाइजर के सारे कनेक्शन निकाल दीजिए, फिर अपने हिसाब से कनेक्शन करिए, जैसे कि मैंने शुरू में सर्किट में समझाया है।
आपको सिर्फ छः आइटम चाहिए। Box, transformer, three pin output socket, AC input wire, input switch और फ्यूज। ट्रांसफार्मर में बहुत सारे तार हैं, जो वायर यूज ना हो उन पर ठीक से इंसुलेशन टेप लगा दीजिए। अगर आप एक्सपर्ट हैं तो बिना किसी आइटम को निकाले आप रिवायरिंग कर सकते हैं। मैंने भी बिना कोई आइटम निकाले रिवायरिंग की हुई है। अभी जो हमने auto transformer दिखाया उसमें बहुत सारी टाइपिंग है, तो कैसे पता चलेगा कि कहाँ पे इनपुट सप्लाई दें और कहाँ से आउटपुट लें। तो आप क्या करिए, जहाँ पे इनपुट सप्लाई लगी है लगी रहने दीजिए, यहाँ पर आप एसी सप्लाई दे दीजिए, जो भी 220 या 230 वोल्ट हो घर में, और हर टैपिंग का voltage न्यूट्रल के रिस्पेक्ट में चेक करिए। यहाँ पर भी जितनी टैपिंग हो आपको पता ही नहीं होगा ये इधर है कि इधर है। जिस पॉइंट पे voltage सबसे ज़्यादा है वो मार्क कर दीजिए, वहाँ पे इनपुट देना होगा। वो पॉइंट ये है। आप इनकमर ऑफ कर दीजिए और इनपुट कनेक्शन इधर कर दीजिए। अब फिर से ऑन करके यहाँ पे सप्लाई दीजिए। अब यहाँ सारे कम voltage आएंगे, फिर से voltage चेक करिए। जहाँ पे आपको 80% मिल जाए voltage इस सप्लाई का, वही पॉइंट आपका 80% टैपिंग वाला हो गया। इजी ना। ये हमने मल्टीमीटर दिखाया है, वो voltage रेंज में सेट है। जो transformer, auto transformer इस टैपिंग पर 230 वोल्ट ले रहा था, वही इस टैपिंग पर ज़्यादा voltage ले जाएगा। आप ऐसा voltage स्टेबलाइजर बाज़ार में लीजिए जिसकी रेंज 290 तक हो, आपको मिलेगा। अब आप transformer ये वाला ऑर्डर करें या स्टेबलाइजर से लें, यहाँ बीच में लगा दीजिए और फ्यूज इस transformer के यहाँ प्राइमरी में लगेगा, इनकमर में, और बस आपका काम हो गया। आप transformer लगा दीजिए और 290 वोल्ट आने पर भी TV देखने का आनंद लीजिए। ना TV आपको बंद करना पड़ेगा और ना फेल होगा। अब आज यहीं समाप्त करते हैं।